आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है, माना z व w दो अशून्य सम्मिश्र संख्याएँ इस प्रकार हैं कि मापांक ऑफ z बराबर मापांक ऑफ w व argument of z plus argument of w बराबर पाई, तो z बराबर है। और यहाँ पर हमारे पास चार विकल्प दे रखे हैं, तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो हमें क्या बोला है, z व w दो अशून्य सम्मिश्र संख्याएँ इस प्रकार है कि दोनों का मापांक बराबर है और दोनों के आर्ग्यूमेंट मतलब कोणांक, तो argument of z plus argument of w बराबर पाई, तो हमें z का मान पूछा है। तो हम जानते हैं कि सम्मिश्र संख्या z का जो ध्रुवीय रूप होता है, जैसे z बराबर मैं मान लेता हूं x प्लस आयोटा y, तो इस सम्मिश्र संख्या z का जो ध्रुवीय रूप होगा वो क्या हो जाएगा, z बराबर मापांक z गुणा cos theta plus iota sine theta, जहां पर थीटा क्या है हमारे पास, आर्ग्यूमेंट ऑफ z, z का कोणांक है। तो मैं मान लेता हूं कि जो z का कोणांक है, जो z का कोणांक है वो तो हमारे पास थीटा वन है, और जो w का कोणांक है, w का कोणांक हमारे पास क्या हो जाएगा, थीटा टू। तो हमारे पास समीकरण क्या आ जाएगी, theta one plus theta two, argument of z plus argument of w बराबर कितना आ जाएगा, पाई आ जाएगा। अब z का कोणांक थीटा वन माना है तो यहाँ पर थीटा की जगह हमारे पास क्या आ जाएगा, थीटा वन, क्योंकि थीटा हमारे पास क्या होता है, कोणांक, और कोणांक हमने थीटा वन माना है, तो ये आ जाएगा हमारे पास थीटा वन और ये आ जाएगा हमारे पास थीटा टू, सॉरी थीटा वन ही आएगा, दोनों जगह कोणांक ही आएगा। अब थीटा वन और थीटा टू में जो संबंध है वहां से हमारे पास थीटा वन का मान क्या आ जाएगा, यहाँ से हमारे पास थीटा वन का मान आ जाएगा पाई माइनस थीटा टू, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, z का मान यहाँ से आ जाएगा मापांक ऑफ z और कोष्टक में आ जाएगा हमारे पास cos pi minus theta two plus iota sine pi minus theta two. अब हम जानते हैं कि cos pi minus theta two, तो दूसरे चतुर्थांश में cos ऋणात्मक होता है तो माइनस का cos आएगा, क्योंकि पाई के कारण cos cos में ही रहेगा, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, z बराबर आ जाएगा मापांक ऑफ z और अंदर आ जाएगा माइनस का cos थीटा टू और साइन पाई माइनस, दूसरे चतुर्थांश में साइन धनात्मक ही रहता है और पाई के कारण साइन साइन में ही रहेगा, तो ये आ जाएगा प्लस का आयोटा साइन थीटा टू। अब यहाँ पर मैं माइनस का चिन्ह कॉमन ले लूंगा, अगर मैं माइनस का चिन्ह कॉमन लेता हूं तो z का मान क्या आ जाएगा, माइनस का मापांक z और अंदर आ जाएगा हमारे पास cos theta two plus, sorry minus का चिन्ह कॉमन लिया तो बीच में माइनस का चिन्ह आ जाएगा, तो minus iota sine theta two. अब cos theta two minus iota sine theta two किसके बराबर होगा, तो हम जानते हैं कि w को अगर मैं ध्रुवीय रूप में लिखूं तो w बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा।
W का मापांक मापांक ऑफ़ W ये हमारे पास मान लो मापांक ऑफ़ W है और अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा कॉस और W का कोणांक थीटा टू है तो cos theta two plus iota sine theta two. और अगर मैं यहाँ पर W बार W बार हमारे पास क्या होता है? W की संयुग्मी सम्मिश्र संख्या। और W की संयुग्मी सम्मिश्र संख्या में हमारे पास क्या होता है? जो आयोटा होता है उसकी जगह क्या आ जाता है? माइनस का आयोटा आ जाता है। तो अगर यहाँ पर मैं W को W बार के रूप में लिखूं तो W का मान हमारे पास क्या हो जाएगा? मापांक of W bar cos theta two minus का आयोटा साइन थीटा टू, ये हमारे पास क्या हो जाएगा? W बार का मान हो जाएगा। W बार हमारे पास एक सम्मिश्र संख्या है जो हमारे पास W की संयुग्मी सम्मिश्र संख्या है, तो इसका मान क्या आ जाएगा? मापांक ऑफ़ W बार, और यहाँ पर हमारे पास आयोटा की जगह क्या आ जाएगा? माइनस आयोटा आ जाएगा। अब अगर यहाँ पर आप देखो तो Z को मैं क्या लिख सकता हूँ? मापांक ऑफ़ Z हमारे पास किसके बराबर दे रखा है? मापांक ऑफ़ W के बराबर दे रखा है, और हम जानते हैं कि मापांक ऑफ़ Z और मापांक ऑफ़ Z बार बराबर होता है, तो मापांक ऑफ़ W और मापांक ऑफ़ W बार बराबर होगा, तो Z को यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ? Z बराबर इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस का मापांक ऑफ़ W बार, क्योंकि मापांक ऑफ़ Z मापांक ऑफ़ W के बराबर होगा और मापांक ऑफ़ W और मापांक ऑफ़ W बार बराबर होते हैं, और cos theta two minus iota sine theta two, और ये यहाँ से अगर आप देखोगे तो किसके बराबर है? W बार के बराबर, केवल यहाँ पर माइनस का चिन्ह है, तो यहाँ से Z और W बार में हमारे पास क्या संबंध आ जाएगा? Z बराबर आ जाएगा माइनस का W बार, जहां पर W बार किसको प्रेजेंट करता है? यहाँ पर W की संयुग्मी सम्मिश्र संख्या को। तो हमारे पास कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? जो Z का मान होगा वो आ जाएगा माइनस का W बार, जो कि विकल्प D में दे रखा है, तो विकल्प D सही विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।